So <clears throat> welcome on this lecture and uh, myself uh, Dr. Naimish and I'm going to uh, describe dosage form and their need of dosage form. ठीक है, तो dosage form का लेक्चर जो मैंने फर्स्ट एक्सप्लेन किया था उसमें मैंने बेसिक अंडरस्टैंडिंग वहाँ पे जो भी कॉन्सेप्ट हैं, जैसे Drug क्या होता है, medicine क्या होता है, dosage form क्या होता है, ठीक है, कितने टाइप्स के dosage form होती है, ये सारा मैंने डिस्कस किया था। ठीक है, तो इस लेक्चर में हम क्या डिस्कस करेंगे, डिफिनीशन डायरेक्टली हम यहाँ पे डिफाइन करेंगे और dosage form की हमें नीड क्यों होती है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे डिटेल में। ठीक है, तो dosage form का जब भी आ, हम बात करेंगे dosage form की, तो ये क्या होती है, एक कैरियर होती हैं। ठीक है, कैरियर जिसके द्वारा क्या होता है, कोई भी Drug मालिक्यूल आपके बॉडी के अंदर इंजेक्ट किया जाता है या पहुंचाया जाता है। ठीक है, तो सिंपल मैंने लिख दिया है कि dosage form are the means by which drug molecule are entered inside the body. ठीक है, बॉडी के अंदर Drug मालिक्यूल को इंसर्ट करा देना, ठीक है, क्या कहलाता है, dosage form. ठीक है, तो सिंपल डेफिनेशन है कि Drug को बॉडी के अंदर ले जाने का जो काम करते हैं वो क्या कहलाती हैं आपके dosage form. ठीक है, medicine और Drug दोनों को मैंने डिफाइन कर दिया था। इसमें भी मैंने डिफाइन किया है कि medicine क्या होती हैं, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, शॉर्ट में इसको हम API बोलते हैं, जो बॉडी के अंदर जाएं और जिस डिसीज़ के लिए आपने medicine ली थी उस डिसीज़ को ट्रीट करें। ठीक है, तो इनका जो रोल है ये क्या है, डिसीज़ के ट्रीटमेंट के लिए। ठीक है, medicine का दूसरा जो पार्ट होता है एक्सिपिएंट। ठीक है, एक्सिपिएंट हमारी डिसीज़ को ट्रीट नहीं करते हैं, ये किसी भी API को क्या करते हैं, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स को एक शेप प्रोवाइड करती है, इधर ये tablet फॉर्म में हो, कैप्सूल फॉर्म में हो, सिरप फॉर्म में हो। तो उसमें होता क्या है, बहुत सारे बाइंडिंग एजेंट्स हम यूज़ करते हैं, बहुत सारे कलरिंग एजेंट्स यूज़ करते हैं, स्वीटनिंग एजेंट्स यूज़ करते हैं, डायलेंट्स यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ये क्या कहलाते हैं सारे एक्सिपिएंट, जिसका कोई बायोलॉजिकल इफेक्ट नहीं होता बॉडी के अंदर। ठीक है, मतलब ये डिसीज़ को ट्रीटमेंट के लिए यूज नहीं होते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका medicine. ठीक है, API Drug की बात करें तो Drug में क्या होता है, केवल एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स, मतलब जो लैब में प्रिपेयर्ड होते हैं Drug मालिक्यूल्स या केमिकल्स, उनको हम क्या बोल सकते हैं, Drug. ठीक है, तो Drug तभी बोलेंगे जब उसका फाइनल डिसीजन हो जाए कि इसके ट्रीटमेंट के लिए हम इस कंपाउंड को यूज़ करें, तब वहाँ पे वो एक्ट एज ए Drug. ठीक है, तो Drug में क्या होता है, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट। ठीक है, तो आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए क्योंकि आप फार्मेसी के स्टूडेंट्स हो और ये चीज़ें बेसिक है, कोई भी पूछ सकता है आपसे। लास्ट आता है आपका फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट। जब भी हम फार्माकोलॉजिकल, फार्माकोलॉजिकल मतलब क्या है, फार्मा मीन्स कौन सा है पार्ट आपका, Drug का है। ठीक है, फार्माकोलॉजी, ठीक है, बॉडी के अंदर जाए ठीक है। जैसे tablet बॉडी के अंदर जाएगी, ब्रेक होगी, उस, उसमें जो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स मतलब जो API है वो बॉडी रिलीज होंगे और आपके बॉडी के अंदर इफेक्ट काज करेंगे, ठीक है, जो भी डिसीज़ है उसको ट्रीट करेंगे, ठीक है। तो फार्माकोलॉजिकल होता है drug effect on the body, ठीक है, बॉडी पे Drug का इफेक्ट क्या है, ठीक है। फार्माकोलॉजी जो होता है दो पार्ट से मिलके बना होता है, यहाँ पे थोड़ा हम एक लाइन में डिफाइन करेंगे, फार्माकोकाइनेटिक्स और डायनेमिक्स, ठीक है। काइनेटिक्स क्या होता है कि Drug बॉडी के अंदर जा रही है, ठीक है, और क्या हो रही है, बॉडी का Drug पे क्या इफेक्ट है, मतलब बॉडी के अंदर टेम्परेचर होगा, बॉडी के अंदर वाटर होगा, जिससे क्या होगा tablet के जो कोटिंग है वो ब्रेक होगी और उसका जो API है मतलब जो Drug का कंपोनेंट है वो रिलीज होगा। अब API का काम बॉडी पे क्या है, API रिलीज होगा, वो बाइंड करेगा, बहुत सारे रिसेप्टर्स बॉडी में होते हैं, तो वहाँ पे क्या है जो भी डिसीज आपको होगी उसको ट्रीट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये फार्माकोलॉजी का मतलब है, ठीक है। तो बेसिक आपको पता चल गया, ठीक है। अब हम नीडेज ऑफ dosage form की dosage form को हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, ठीक है, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि भाई dosage form हम क्यों बना रहे हैं, ठीक है। तो सपोज दैट बहुत सारे एजेस एजिंग के पर्सन्स होते हैं, जैसे चाइल्ड चिल्ड्रेन हो गए, ठीक है, एडल्ट्स हो गए, ठीक है, और क्या है ओल्ड एजेस हो गए, तो हम उनको, उनको इक्वल डोज नहीं दे, दे सकते, ठीक है। तो dosage form हम इसलिए क्या हुआ कि एक्यूरेट डोजेस की चिल्ड्रंस को देनी है तो उनका tablet अगर डिफरेंट होगा as compare to adults and as compare to old persons, ठीक है। तो एक्यूरेट डोज यहाँ पे डिसाइड कर दिए। दूसरा है प्रोटेक्शन फ्रॉम गैस्ट्रिक जूसेस। जब भी आप tablet लेते हो, ठीक है, या कैप्सूल लेते हो, तो वो सीधे आ, ऐसा नहीं कि ब्लड में वहाँ ट्रांसफ्यू मतलब इंड्यूस हो जाता है, बीच में बहुत सारे बैरियर्स आते हैं, जैसे गैस्ट्रिक जूसेस, आपके गैस्ट्रिक जो गट्स पार्ट है इसमें एक जूसेस केमिकल्स रिलीज होते हैं, वो Drug को क्या कर सकते हैं, डिग्रेडेड, ब्रेक कर सकते हैं, तोड़ सकते हैं या उसके इफेक्ट को नेगलेक्ट कर सकते हैं, ख़त्म कर सकते हैं। तो उसके लिए हम टेबलेट्स पे कोटिंग कर देते हैं, ठीक है, जिससे क्या हो कि गैस्ट्रिक जूस पे उस पर इफेक्ट ना पड़े और बॉडी के अंदर आपके जाए, ब्लड में मिल जाए, ठीक है। एटमॉस्फेयर का मतलब protect, protection from atmosphere mainly क्या होता है, जब भी API वगैरह होते हैं, सनलाइट पड़ी तो रिएक्शंस दोनों में हो गई, ठीक है, तो उसमें क्या है आपका मॉलिक्यूल्स ब्रेक हो सकता है, टूट सकता है, जिससे उसका इफेक्ट कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो हमें एटमॉस्फेयर से भी बचाना है तो उसके लिए सील्ड एम्पल्स यूज़ करते हैं, ठीक है। दूसरा है मास्किंग टेस्ट एंड आर्डर। बहुत सारे बच्चे होते हैं, बहुत सारे चिल्ड्रन या ओल्ड पर्सन होते हैं कि उनको टेस्ट नहीं अच्छा लगता है, ठीक है। उस टेस्ट को मास्क करने के लिए, ख़त्म करने के लिए, उस टेस्ट और आर्डर को ख़त्म करने के लिए हम dosage form तैयार करते हैं, ठीक है। जैसे सिरप तैयार कर लिया, उसमें स्वीटनिंग एजेंट डाल दिया तो स्वीट लगेंगे, ठीक है। फिर है ऑप्टिमल Drug एक्शन कि बीच जब हम Drug खाएं तो डायरेक्ट हमारे जहाँ पे हमें पहुँचानी है वहाँ पे जाए और मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा इफेक्ट काज करे, ठीक है, इसको बोलते हैं ऑप्टिमल Drug एक्शन, ठीक है। फिर है सस्टेन रिलीज मेडिकेशन, ठीक है।
सस्टेन रिलीज मेडिकेशन मतलब जो भी Drug ले रहे हैं प्रॉपर तरीके से वहाँ पे रिलीज हो, ठीक है, और इफेक्ट अपना काज करे। कंट्रोल रिलीज मेडिकेशन, ठीक है, हम कंट्रोल कर सकते हैं कि कोई भी Drug है उसमें तीन कंपोनेंट ले सकते हैं कि तीनों ब्रेक हों और अपना एक पर्टिकुलर टाइम पे इफेक्ट काज करें, ठीक है। तो कंट्रोल Drug रिलीज मेडिकेशन हो गया। Insertion of drug in body cavities, बहुत सारी आपके इंजेक्शंस अवेलेबल हैं, सपोजिटरीज अवेलेबल हैं। ये क्या करते हैं, इंजेक्शन से हम इंजेक्ट करते हैं तो टिश्यू में जाता है, ठीक है, टिश्यू से टिश्यू में जाने के बाद Drug अपना ब्लड में ट्रांसफ्यूज हो जाती है। सपोजिटरीज बहुत सारी होती हैं जो आपकी वेस्ट जहाँ मटेरियल जहाँ से निकलता है वहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इनका ये काम हो गया। तो इसलिए हमें नीड, नीड ऑफ dosage form की आवश्यकता पड़ी, ठीक है। तो यहाँ पे dosage form और नीड ऑफ dosage form ये आपका ख़त्म होता है, ठीक है। इसके आगे हम नेक्स्ट टॉपिक डिसाइड करेंगे कि क्लासिफिकेशन of drugs, ठीक है। So thanks for watching this video. अगर कुछ ना समझ में आया हो तो please write your comment in the comment box, okay, I will solve your problem.